आपको मात्राम ने ये स्वदेशी वाहन की सेवा के लिए नहीं बुलाया है। करना है। जिस काम को करें पूरे गोरव के साथ करें। आप सब मेरे साथ संगर लेंगे। रखूंगा ये भावना चाहिए हमारा। अपना कर्म ये अपना धर्म है। उसकोई स्वधर्म कहा है स्वकर्म कहा है। इसके आगे कुछ भी नहीं है। सारे जुन्दगी का एक ही सार है कर्म और कर्म का फल। और भाई जो पुन्ने कर्म करता है नहीं पुन्ने कृत का शित धुर्गतिन तात गच्चती। जो सत कर्म करोगे तो आपके जीवन में कभी आपका अकल्यान नहीं हो सकता है। तो इस सुधीशी के कारिय को पूर्ण गोरव के साथ करना है। किसके साथ करना है बोलो है। गोरव के साथ। आत्म गोरव सबसे बड़ी संपदा क्या है हमारी। और सबसे बड़ी उल्टी बात क्या है आत्म गलानी। क्या है बोलो। आत्म गलानी। अच्छा भूलो, सब को सुख चाहिए कि दुख, सब को संपन्नता चाहिए कि दरिद्रता, सब को स्वास्थे चाहिए कि बीमारी, सब को सुख शान्ती चाहिए कि दुख और अशान्ती, सुख शान्ती, सब के आत्मा में यही बात रहती है न हमेश बोलो इसको मतलब आत्मा गलत किसी की भी इसको वेज के मंत्र में कहा जिश्टवा रूपी व्याक रूप सत्य अंड़ते प्रजापती अश्रद्धाम अंड़ते ददाद सद्धाम सत्य प्रजापती ऐसा बोला तो आदमी हराद भी तो आगे बढ़ना चाता है इतनी बेरोजगारी है फिर भी इतने अजागरूक लोग है हमने का भई यह स्वदी शिवान की सेवा इसको कर लो तुम कम से कम महने में पत्तीस तीस अजार रुपे कमाने लाइक तो होई जाओगे फिर भी लोग इतने ज़्यादा निराशा में इतनी ज़्यादा आत्म गलाने में अकर्मनिता में महमाया में तंद्रा में स्वए पड़े जाखती ही नहीं और सरकार की एक नोकरी के अप्लीकेशन आई पिछले दिनों पिमें भी हुआ कई जिगे हुआ तो में पिएचडी और सब लोगों ने एक नोकरी के लिए एक लाख लोगों ने अपलाई कर दिया क्यों सरकार की नोकरी ना उसमें काम करना नहीं संगा पूरी मिलें ये जो सोच है ये सोच हिंदुस्तान को पिछे ले जाने वाली सोच है अरे आप लोगों को जो सुदीशी की वाहन की सेवा दे रहे न आप कोई नहीं आपके साथ एक और आदमी को भी इससे नोकरी मिलेगी रुजगार मिलेगा उसकी जिवन में खुशारी आएगी एक सुदीशी वाहन पर दो आदमी रहोगे यह इतना बड़ा काम है हम जोब सीकर नहीं हम जोब क्रियेटर बनें आपको ऐसा बना और उनको भी और उनको भी साहरा दे भाई हर आदमी में कई बार सोचता हूँ आगे बढ़ना चाहता है हम आगे बढ़ना चाहते है या गिरना चाहते है आगे बढ़ना चाहते है सम्मान की जिन्दगी जीना चाहते हैं कि अपमान की जीवन में गती चाहते हैं कि दुर गती और गती में क्या है गती के आगे प्रह लगा दो तो क्या होता है गती के आगे प्रेलगा तो जोर से बोलिए गती से ही और बिना गती के जोर से बोलो बिना गती के दुर गती हो रखिये लोगों की गती नहीं करते चलते ही नहीं चरई वेती चरई वेती चरण वही मदमिंदत इंद्रा ही चरता सका तो आप लोगों को ये स्वदेशी वहान योजना से जोड़ा और मुझे पूरा विश्वास है आप इतने प्रामानिकता से काम करेंगे पूरे देश भर में अभी अगले साल पतंजली इस साल जो इतिहास बनाया है उससे दो तीन गुना चार गुना बड़ाई इतिहास बनायेगा सरकार अपनी पंस वर्षी योजनाओं की खुष्णा करते हैं तो लोग उन पर भरुसा नहीं करते लेकिन मैं ये ये आने वाले पांच वर्षों के पतंजली के प्रोजेक्ट के बारे में बताऊंगा तो चारों तरफ हौई तो बाँ मज जाएगी शोर शराबा मज जाएगा बवंडर मज जाएगा इधर उत्तर भारत की और हर्याना की भास्ता में बोलें तो रुक्का पड़ जाएगा और हम बोलें भाई हर्याना बोला बाई चाड़ा पाट गया रहे और जहां देखो वहीं चारों और पतंजली पतंजली हो रहा है अब देखना ऐसा बातावन पुरे देश में बना देना है कि ये थोड़ा इधरामी बिदेशीक अपने अबोरिया भी जर्वान के बाई जाए है ऐसा बातावन बना देना इनके प्रोटेक्ट पड़े रहे हैं और कोई खरीदार ना मिले है ऐसी सोच पैदा कर देनी है क्यों? एक छोटी सी बात है देश का पैसा कहराना थे बोलो और किसमें लगना थे ये देश की? तो इससे बढ़िया और क्या काम होगा? बार बार एकी बात कहो एकी बात एकी बात देश का पैसा रहे देश में लोटे ना अत्याचारी और भाई प्रोडेक्ट भी सेवा के लिए और प्रोफेट भी ये दो बाते हैं आज कर ले ना इतनी बात तो फुरेश एक देखो अनपड़ आदमें को कभी भी हींद रिष्टी से मत देखना जिसमा ने मुझे जनम दिया वो अनपड़ जरूर है लेकिन बेवकूफ नहीं है ना समझ नादान नहीं है ये जो मैं आपको बात कहरा हूँ देश का पैसा देश में रहना थी और देश की सेवा में लगना थी प्रोफेट भी देश के लिए और प्रोडेक्ट भी प्रोडेक्ट भी देश के लिए बोले ये बात पढ़े लिके अनपड़ दोनों को समझ में आती है कि नहीं ये गरीब अमीर दोनों को समझ में आती है नहीं ये हिंदु मसलमान, सिक इसाई, इस्तری, पुरुष, बच्चे, भुजूर्ग सब को समझने आती की नहीं छोटी सी बात है इतनी सी बात करो और आप लोग स्वदेश इवाहन जैसे ही लेकर के निकलेंगे जो शहरों में हैं वो जाते जाते रास्ते पर कहीं कोई कोई बाजार कोई लगा मिले महां खड़ा कर दो स्वदेश इवाहन की देगा किया है जहां 25,85आइ खड़े हो वही स्वदेश इवाहन खड़ा कर दो जहां 25,85आइ दीखे वहीं खड़ा कर दिया और बताये कि भाई देखो देश का पैसा देश में रहना चाहिए और देश की सिवा मैं लगना चाहिए भाई ये प्रोडेक्ट आपके सेहत के लिए बनाए हैं और देश की सेवा के लिए बनाए हैं प्रोडेक्ट भी देश के लिए प्रोफिट भी देश के लिए आप एक बार देखो आप थोड़ा दिस्पिले उसमें इतना बढ़िया कि करके दे रहे हैं उस यह यह परिस्थिती कभी-कभी बनती है कभी-कभी परिस्थिती बनती है तो देश में सप्ता परिवर्तन हो जाता है और चाहे बेचने वाले का बेटा भी प्रदार मंत्री बन जाता है एक वातावन निर्मेत होता है कभी सोचा था सेकड़ों सेकड़ों सालों से वंशवाद की परिवारवाद की पाटियों की जड़े जमी पड़ी थी और वो सारी जड़ें खड़ गई जमीनों दोस्त हो गई क्या हुआ वातावर्ण बनता है कभी-कभी राजनितिक वातावर् कर्तन का वातावन बन जाता है जब हाधिशंकरापापजी देश में थे उस समय देश में एक ऐसा वहातावन निल्मित हो चुका था उस से पहले कि लगता था कि अब तो अपना वैदीक धर्म खत्रे में है लिकिन भातावर्ण हिसा बना अधिशंकरा porch जारे उने सास्त्रार्थ करकरके और अपने जियान से, अपने भीवीक से, अपने साधना से, अपने अध्यात्मिक बल से दुबारा से जो वईदिक धर्म, जो सत्य सनातन, अरिशी, परमपरा, तिरोहित होने करका आगार पर पहुँच चुकी थी, वो दुबारा से सनी होता था और उनको परास्त करने की तो कोई सौच में नहीं पाता था, वाताओन ऐसा बना थारा सो सत्ताओन की ख्रांती, इस धिश में पैदा हुई महाश्री दान, सरसुती ने, राने लक्षमी बाई, तात्या टोपे, सन्यासी विद्रोहिस का नाम दिया जाता था, थ फिर उस सेंकड़ों ख्रांती कारी तैयार हो गए देश के लिए मरने और मिटने के लिए, एक तरफ शांती धर्मा, दूसरे तरफ ख्रांती धर्मा महाश्री ने संघर्श किया, वैसे तो जिद्ध हम उसी समय जीत चुके थे लेकिन कुछ लोगों ने देश के साथ धोगा और गद्धारी की तो भी, जब कभी किसी ने सपने भी नहीं सोचा था, कि सत्तर से ज़्यादा देशों में देश का राज चलता है, वो कभी यहाँ छोड़के जाएगा, लेकिन वातवन ऐसा बना कि अंग्रीज को भागना पड़ा, और देश स्वाधिन हुआ, यह राजन स्वाधिन्ता के लिए वातवन आजादी के लिए वातवन कभी राजनेतिक परिवर्तन के लिए वातवन कभी कोई धार में ऐसा, योग का वातवन पिछली दिनों आपने देखा है, यह कोई दिहास की बात नहीं, कभी कोई नहीं सोचता था कि हिंदुस्तान में बच्चा बच्चा उड़कर के कपार भात यह लोम विलोम करेगा यह वात अबने इस देश में योग का बना स्वदेशी जो है खाली मंचों पर बात होती थी स्वदेशी की स्वदेशी एक थौट प्रसिस बन करके रह गया था स्वदेशी कांदूलन आज इतनी बुलंदी पर पहुंचेगा सायद किसी ने नहीं सोचा था सायद लाखों लाखों शहीदों की आत्माएं हम सब की रूप में आप सब की रूप में जन्म ले चुकी हैं और अपने ही संकल्प को साकार कर रही हैं कि प्रसन्यत है आज कभी किसी ने नहीं सोचा था कि इन विदेशी बड़ी बड़ी कंपनियों को कोई देशी ब्रांड टकर ही नहीं दे पाएगा उनको परास्त कर पाएगा वो काम पिछले मात्र तीन सालों में पतंदली ने करके दिखा दे बीच सालों से हमने सेवा की और इस स्वदेशी का एक विचारी स्वदेश को दिया आने वाले पांच वर्षों के बारे में मैं इतना ही कह सकता हूं ज्यादा कहूंगा आकड़ों के आधार पर तो मैंने काफिर बखेड़ा हो जाएगा लेकर आने वाले तेन से पांच वर्षों में पतंदली देशी नहीं दुनिया का सबसे बड़ा साथिक ब्रैंड होगा भारती ब्रैंड होगा और इसके मूल में किसी व्यप्ति की सम्रिध्धी नहीं सब की सम्रिध्धी क्या है बोलो सब की सेवा सब की सब की अका साथ से सब की सिक्षा सब का मंगल सब का कल्यान इतनी उची भावना के साथ एकाम इस काम को ना इस काम को बिजनेस मान के नहीं करना क्या बोला? इस काम को? बिजनिस मान के नहीं, व्यापार मान करके नहीं, ये व्यापार का काम नहीं, उपकार का काम है, किसका काम नहीं? व्यापार का काम नहीं, ये उपकार का परुपकार का काम है, ये कमाई का काम नहीं देश की, भलाई का काम है, मैं इस काम में लग रहा ह ठीक है मेरे लिए तो रोजी रोटी के लिए मैं कोई भी काम कर सकता था लेकिन मैं इस काम को इसलिए कर रहा हूं कि मेरे इस काम से मेरा देश का स्वाभी मान बचेगा मेरे इस काम से देश की समर्दी बढ़ेगी मेरी भारत मात अप परमवभवशाली बनेगी मेरे इस काम से देश के लाखों करोड़ों बच्चों को शिक्षा और संसकार मिलेंगे मेरे इस काम से भारत माता तो बचेगी बचेगी गो माता बचेगी मेरे इस काम से मेरे पुर्खों के रिशमुनियों की लाज बचेगी मेरे इस काम से किसी गाउं गरीब के घर में चूला जलेगा और उसके घर में भी उचाला आएगा उसकी जीवन में भी खुशाली आएंगी मेरे इस काम से लाखों करोडों लोगों को रोजगार मिलेगा उनको सावलंबर मिलेगा मेरे इस काम से ये सामराज वाद, पूजी वाद, अधिनायक वाद और इस सोशन वाद का अंत होगा सोशन के खिलाब जी मेरा नळ Commissioner का काम है, धर्म का काम है सत्य का काम है, भगवान का काम है ये मेरा गुरु का रही है, राष्ट का रही है एतना उचा गोर आँ अपने सदै में ले करके आपको इस काम को करना है है और हमने खुशी है प्रशन ना था है कि पहले ही चरण में हमने अलग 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 प्रियोग किये हमने योका प्रियोग किया अर्वेद के प्रियोग किये स्वदेशी के भोत भिन्न भिन्न प्रियोग किये हैं वैदिक संस्कृति के भिन्न प्रकल्प आचारी कुलम तो एक प्रकल्प है वैदि गुरु कुलम तंजर विश विद्याल है अलग अलग सिक्षा के एक्षेतर में चिकित्सा के एक्षेतर में एक्रिशी के एक्षेतर में राजनीदी के एक्षेतर में बहुत से प्रयोग किया हमने और इस स्वदेशी के काम में भी बहुत से प्रयोग चल रहे है उसमें एक प्रयोग यह है जिसको अभी कर रहे है हमने योग में प्रयोग किया और योग का प्रयोग करके उसका प्रिणाम यह मिला कि लाखों करोड़ों लोगों की जिंदगियां बच गई लाखों करोडों लोगों की बिमारियां और बुराईयां दूर हो गई मन सारी रोग शहकारी बन गए सदाचारी बन गए लोग रोगी थे वो निरोगी बन गए जो निरोगी थे वो फियोगी बन गए योगी बन गए कितना बड़ा बड़ा काम हुआ हमने उसके लिए फिर हजारों लाखों योग सिक्षक तैयार किये पास संगठन बनाए पतंजली योग समीती महिला पतंजली योग समीती भारत साविमान युवा भारत किसान पंचायत अलग-अलग तरह से सारे संगठन बने और उनके द्वारा चारों तरफ एक बहुत अच्छा बाताउन बना फिर हमने आरिवेट के कारियों को आगे बढ़ाने के लिए पतंजली चिकित साल है फिर पतंजली आरोग्य के अंदर देश भर में खोले और फिर उसमें स्वदेशी प्रचारक भाईयों को लगाया अभी योग प्रचारक भाईयों की भी बहुत बड़ी सेवा सुरू कर रखी है और लग-अलग प्रियोग हर क्षेत्र में चल रहे हैं कि चीज़ को एक दिशा से नहीं सेंक्णों हजारों दिशाओं से उसमें पूरकता आती है सब दिशाओं से कोई भी प्रियास हमारा ख़र एकांगी नहीं होना चाहिए हमें बहुत दिक दिश्टी से भी पुर्शार्थ करना है वाणी की दिश्टी से भी पुर्शार्थ करना है व्याबार की दृष्टी से भी पुर्शार्थ करना है सेवा और साधना की दृष्टी से भी पुर्शार्थ करना है बाहर भी हमें संसार में भी तप करना है संघर्ष करना है पुर्शार्थ करना है हमें आंत्रिक जीवन में भी तप करना है हमें उपवास भी करना है हमें उपासना भी करनी है और हमें चारों तरफ से ज्यान योग, कर्म योग, भक्ति योग, क्रिया योग, राज योग, हट योग सारे प्रकार के योग बने कोई रास्ता छोड़ना नहीं है कोई भी कहीं पर भी किसी प्रकार की अपूंड़ता नहीं आने चाहिए सब दिशाओं से इस काम को आगे बढ़ाना है सब कामों में हमें देखो जब हमारी नियत साफ होती है और काम हमारा नियक होता है तो देश की क्या दुनिया की बात क्या भगवान भी हमारे साथ होते हैं हमें सफलता मिलती है अब ये नया प्रियोग शुरू कर रहे है अब ये दो तिन प्रियोग नए शुरू किया हमने एक तो योग प्रशारक का प्रियोग वो बहुत अच्छे से चल रहा है जिस काम को करें बस गौरियों के साथ करें अब ये स्वदेशी वाहन की सेवा का विचार मेरे मन में करीब एक मैने पहले आया कि भाई ये विदेशी कंपनिया करीब तरही हजार करोड रुपए पच्चीस सो करोड रुपए जो यूनिलिवर है पिछले साल का इसका बज़ट था पच्छी सो करोड़ धाई हजार करोड़ रुपए इन्होंने विग्यापन में खर्च किये कितने खर्च किये बोलो धाई हजार करोड़ रुपए मैंने का ये खाली जो है टीवी पर एड दिखाते है कुछ हीरो हीरोन एक्टर एक्टरस को कुछ पैसे दे देते हैं वो पैसा मुश्किल से 25-25 लोगों के पास में चला जाता है हमने कहा हमें इनके रास्ते पर चलकर कि इनका मुकाबला नहीं करना हमको विग्यापन थोड़ा बहुत तो करना ही पड़ेगा क्योंकि लोगों को जानकारी मिननी चाहिए प्रोडेक्स के बारे में परन्तु जादा पैसा हमें क्रियेटिव कामों पर खर्च करना है तो हमने विचार किया कि गाउं गाउं में लोग प्रतंजली के प्रोडेक्ट ढून रहे हैं वो कहीं शहर में आते हैं दुकानों में जख मारते हैं उसको भी बढ़ा रहे हैं पैनिटेशन का काम रिटेलिंग में ओपन मार्केट में हर दुकान पर करीब सवा करोड से जादा हमारे यहां पर दुकाने है उनमें डेली यूज की जो कुछ दुकाने उसमें मातर फरनीचर की हैं कुछ कपड़ों की हैं कुछ अलग अलग तरह की दुकाने भी होती हैं जिसमें किसी में माले जिप टॉलेट सीट मिलती हैं किसी में खाली टाइल मिलती है किसी में कुर्सियां मिलती है किसी में खाली कपड़ी मिलती है अलग-अलग तरह की दुकाने होती है तो जो पतंजली उत्पात बनाता है उस तरह की उत्पात देश में करीब 90 लाख सोपस पर मिलते है उसमें विदेशी कमपनियां जगए जगए पहुंच गई हैं तो अभी की दो सेल्स टीम थी अब्धुदै विभाग को जमेदारी दी गई कि हर एक जगए पर पतंजली का सामान मिले इसके लिए पुर्शार्थ करना है और आपकी जानकारी के लिए यह हमने जो लक्ष दिया है इस साल के अंत तक ऐसा हम सोग प्रतिशत करने के लिए प्रतिबद है लेकिन हर एक दुकानदार का तो इतना सामर्थ है नहीं होता है कि पतंजली के सारे प्रोडेक्ट लग ले या सारे नहीं सुबहशे शाम तक मनें मनजन करने से लेकर के रात को अंजन करने तक आँखों के लिए बहुत अची पतंजली कादल बना रखी तेहराद होने के लिए फेशवास बना रखा है सरीर पर लगाने के लिए अलग लग प्रकार के नारियल के तेल और जड़ी बूटियों से साबन बना रखे है हर्बल बादसोप है अलग लग प्रकार के शैंपू है कोई चीज कंडिशनर है बालों का तेल है केश कानती हो या दंतकानती हो या जो है अलग लग प्रकार के क्रीम सो हो लोशन और उब्टन ही नहीं इसमें क्या क्या नहीं बनाया हमने और सबसे बड़ी बात हमने केमिकल्स की इस दुनिया में प्रकृती की एक ऐसी हमने मुहीम चलाई नेच्चरल चीज़ों के प्रतिय का ऐसा ट्रेक्शन हमने इस देश में तयार किया है परिणाम के आधार पर लोग एलुवेरा को बेकार की चीज समझते थे आज एलुवेरा देश में शोट हो गया है अगले साल हमने सोचा है कि लाखों किसान जिनकी जमीन बंजर पड़ी है कुछ नहीं होता बहुत ज़्यादा उपजाओ जमीन पर अलुवेरा नहीं लगाना चाहिए उसे वो एकॉनुमिक ली प्रफिटिबिलिटी एकॉनुमिक वाइबिलिटी नहीं आती है लेकिन ऐसा आंधर प्रदेश में मद्धे प्रदेश में महाराश्च्च में गुजरात में राजस्तान में ऐसी बात सी बंजर जमीन रेतिली जमीन है जहां कोई खेती नहीं हों सकती वहाँ पर भी ऐलुवेरा की खेती करके लाकों किसानों के जीवन में हम समर्दी लेकर के आएए हैं और देश के करोड़ों लोगों के दियों में स्वास और संदरता लेकर के आए अलेवेरा से स्वास से मिल रहा है और तो संदरता मिल रही है नई परंपरा हमने पहला कर दी है इतना बड़ा काम हो रहा है खाने पीने की चीज नमक आटा दाल से लेकर के पावर वीटा नूडल से लेकर के बिस्किट से लेकर के घी से लेकर के तेल से लेकर के फूड हो नेचुरल फूड, नेचुरल कास्मेटिक, नेचुरल मेडिशन और अब बहुत जल्दी ही पतंजली आगे घी में और दूद में तो आ ही गया है एक दूद का पाउडर, क्योंकि आजकर एक शब्द सुनते हो ना आप ATM, ATM बेंक पैसे के तो खुले वे हैं, एनी टाइम आप मनी निकाल सकते हो, एनी टाइम मनी निकाल सकते हो, बेंक से, ATM बने वे हैं, हमने का एनी टाइम मिल्क, जब चाहो तब पतंजली गाय के दूद के पाउडर की दो चमस जालो, और दो तयार, रही तयार, घी तयार, मक्षन तयार, दो चाहो बना लो, क्योंकि वो होल मिल्क पाउडर है, डबलू एम पी मानी, पूरे के पूरे दूद में से पानी निकाल दिया, दूद में से पानी निकाल दिया, तो क्या बन गया, पाउड पर रूप तयार हो गया अभी लिक्विड दूद से ले करके चीज से ले करके मक्षर से ले करके बहाँ जल्दी ही पतंजली बेरी में भी आने वाला है चार सेक्टर होंगे किसानों से और सीधी जुड़ेंगे फिर पतंजली पशुवार पतन जली फोडर पसु चारा मने कितने फिल्ड हो गए नेचुरल मेडिशन अपने सेर्टर तो पता होना चेहिए ने कितने ख्षेत्र होगे नेचुरल मेडिशन नेचुरल कोस्मेटिक नेचुरल फूड डेरी और नेचुरल पसु आहार और पशू चारा पशू की दवाईयां फीड सप्लिमेंट तो हमारे छे सेक्टर होगे बड़े और पशू चार दो छे नेचरल मेडिशन अरवेदिक दवाईयां नेचरल फूड नेचरल कॉस्मेटिक और नेचरल डेरी प्रोडेक्ट और नेचरल एनिमल प्रोडेक्ट उसे छे सेक्टरों में कितना बड़ा ये इसका आर्थिक आयाम होगा कितना बड़ा आर्थिक विस्तार होगा आर्थिक विस्तार के बारे में अभी मैं एक आकड़ों में बताऊंगा तो बहुत लोग परिशान हो जाएंगे इसका आर्थिक आकार इतना बड़ा होगा जितना बड़ा आज तक किसी ने भी नहीं सोचा था इतना बड़ा होगा और आपको ये गोरव होना चाहिए कि इतने बड़ी इस आर्थिक करांती से स्वदेशी करांती तो हो गई ये क्या बोला मैंने सदेशी वा आर्थिक क्रांती से सारे काव हम क्रांती की तरह करते हैं धीमा धीमा चलना हमको पसंद नहीं आता सूरिय की किर्णे कितनी स्पीड चे धरती पर आती है तो इस तो धरती पर उजाला होता है सस्थिपन्ता मनुचरे मसूरिया चंद्रमसाविवा पुनर्दताता खनता जानता संगमे मही यह हमारा आदर्श है कैसे चलो सस्थिपन्ता मनुचरे मसूरिया चंद्रमसाविवा सूरिया चंद्रमा की भाती चलो कुछ लेटर पठर खटर पठर नहीं ले दाले चल रहे हैं आगे बढ़ा होसले के साथ ऐसे बढ़ा आपको और इसमें हमने कहा हमने अनेक प्रियोग किये उसमें ये दो आप वाला प्रियोग है अभी हम पांसो ही नहीं इस देश में साथ्पिक कारे करता है जी बोलो साथ्पिक है तो साथ्पिक होना चाहिए साथ्पिक साथ्पिक ये भौट बड़ा दर्शन है जीवन का साथ्पिक साथ्पिक की सुचिता हमने बना के रखे अच्छे कारे करता मिलेंगे तो पांसो नहीं हम तो पांच हजार स्वदी शिवाहन पुरे देश बचला देगे ऐसा संपिक पसे एक ही सर्थ है किसकी पवित्रता साधन की पवित्रता साध्य की पवित्रता साधना की पवित्रता सेवा की पवित्रता ये साथ्य साधन की सुचिता बड़ी महत्वपोन है तो ये प्रियोग कोई भी प्रियोग पहरी बार हो और उसमें कुछ लोग गलत कर दें तो बोलो उस मिशन की हानी होती है कि नियुँ उससे तो एक भी भाई को अपनी मर्यादा का अतिक्रमना नहीं करना जो अपना सधर्म है उसमर बढ़ी जाना